ਸੂਬੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਬੇਹੱਦ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਪਈ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਕਤਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕਤਲ ਦੀਆਂ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਭੁੰਨਰਹੇੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੀ ਪਤਨੀ ਅਤੇ ਲੜਕੀ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਪਟਿਆਲੇ ਦਾ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਥਿਤੀਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਭਾਜਪਾ ਆਗੂ manjinder singh sirsa ਦੇ ਵੱਲੋਂ CM bhagwant mann ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਨਸੀਹਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹਾਲਤ ਬੇਹੱਦ ਖਰਾਬ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ CM bhagwant mann ਤਾਂ ਉਹ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਹੱਥ ਦਾ ਰਿਮੋਟ ਨਾ ਬਣਨ, ਉਹ ਆਪ ਖੁਦ ਫੈਸਲੇ ਲੈਣ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕ੍ਰਾਈਮ ਫੈਲ ਰਿਹਾ ਉਸ ਨੂੰ ਜੜ੍ਹ ਤੋਂ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ manjinder singh sirsa ਦਾ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ।
पंजाब की लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन दिन ब दिन और बिगड़ती जा रही है। आए दिन मर्डर हो रहे हैं। आज भी इसी तरह शूट आउट हुआ जिसमें एक नौजवान की जान चली गई। कल रात को भी एक शूट आउट हुआ, उसमें भी एक नौजवान की जान चली गई। मुझे लगता है कि आज पंजाब के मुख्यमंत्री जी को जरूर सोचने का समय है कि बजाय कि अरविंद केजरीवाल जी के माध्यम से रिमोट कंट्रोल से सरकार चले, जब तक पंजाब के लोग, पंजाब के मंत्री, पंजाब के मुख्यमंत्री सरकार को कंट्रोल नहीं करेंगे, तब तक वहां की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन नहीं ठीक हो सकती। क्योंकि अरविंद केजरीवाल जी को ना ज़मीनी हरकत का पता है, ना ज़मीनी हालातों का पता है। और ऐसे में मैं आग्रह जरूर करता हूं भगवंत मान जी मुख्यमंत्री जी से कि आप अपने हाथ में कमांड लें और पंजाब इससे पहले कि हाथों से निकलता जाए, जितने बदतर हालात बनते जा रहे हैं, माँ बाप अपने बच्चों की चिंता कर रहे हैं, कोई अपने बच्चों को बाहर नहीं आने दे रहा है, ऐसे डर और खौफ का माहौल पंजाब में बन चुका है। बिजनेस भाग जाएगा, इंडस्ट्री भाग जाएगी, कोई इन्वेस्टमेंट वहां पर नहीं आएगी, जितने बुरे हालात बनते जा रहे हैं। इसलिए बहुत बड़ा चिंता का विषय है, भगवंत मान जी को इसके ऊपर सीरियस नोट पर काम करने की जरूरत है।